बहुत काम आएंगे ये 31 कुकिंग टिप्स। सबसे पहले नारियल तोड़ने से पहले उसे 4 से 5 मिनट फ्रिज में रखें, इससे नारियल आसानी से टूट जाता है। नेक्स्ट है, कपूर की टिक्किया को रसोई में रख देने पर मक्खियां भाग जाती है। नेक्स्ट है, पानी पूरी की पूरी बनाते समय ध्यान रखें पूरियां पतली होनी चाहिए। अगर आप इन्हें पतला नहीं बेलेंगे तो ये अच्छे से फूलेंगे नहीं और अंदर से नर्म होगी। नेक्स्ट है, कपड़े में से चाय के दाग हटाने के लिए उसमें बेकिंग सोडा और पानी का पेस्ट बनाकर लगाएं। कुछ समय बाद इसे स्क्रब करें और धो लें। नेक्स्ट है, भुने हुए मूंगफली के दाने को 3 से 4 मिनट के लिए ठंडा होने दें। तब जब वे थोड़े गर्म हो तभी उन्हें रगड़ के छिलके हटा दे, आसानी से छिलका जो है वह हट जाएगा। नेक्स्ट है, सब्जी के लिए ग्रेवी बनाने के लिए अगर टमाटर ना हो तो आप टोमेटो केचप का उपयोग करके भी ग्रेवी बना सकते हैं। नेक्स्ट है, रात को सोने से पहले गुड़ के साथ दूध पीने से पाच, पाचन तंत्र मजबूत होता है। नेक्स्ट है, टमाटर का छिलका आसानी से उतारने के लिए टमाटर पर हल्का तेल लगाकर उसे सेंक लें, टमाटर के छिलके आसानी से उतर जाएंगे। नेक्स्ट है, सिर दर्द होने पर लौंग को भूने, भून ले। अब भुनी हुई लौंग को सूंघने से सिर के दर्द तुरंत बंद हो जाता है। नेक्स्ट है, मुंह से प्याज और लहसुन की बदबू दूर करने के लिए ग्रीन टी पीना सबसे अच्छा उपाय है। नेक्स्ट है, त्वचा के लिए के जलने के जलने के तुरंत बाद उस पर ठंडा पानी डालें, उसके बाद उस पर टूथपेस्ट लगाने से जलन कम होती है और फफोले नहीं पड़ेंगे। नेक्स्ट है, यदि कभी घर पर बेसन के लड्डू बना रहे हो तो उसमें थोड़ा सा मूंग की दाल का आटा भी मिला दें, इससे लड्डू का स्वाद अधिक हो अधिक ज़्यादा अच्छा और खूबसूरत हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाजरा कैल्शियम से भरपूर होता है। रोज़ाना बाजरे की सेवन करने से जोड़ों की समस्या में लाभ मिलती है। नेक्स्ट है, नींबू के रस को निचोड़कर स्प्रे बॉटल में भरकर घर की छत और दीवारों पर छिड़कने से मक्खी दोबारा जाल नहीं बना पाएगी। नेक्स्ट है, आइस ट्यूब गर्म पानी में जमाए, इससे जल्दी बनती है और ये दिखने में भी बहुत पारदर्शी होती है। नेक्स्ट है, पुरानी या बासी ब्रेड की पीस कर एयर टाइट डिब्बे में रख ले, बाद में इसे इसका इस्तेमाल कटलेट या कबाब बनाने में करेंगे तो टूटेंगे भी नहीं और स्वादिष्ट भी बनेगी। नेक्स्ट है, दम आलू मसाला में अदरक, लहसुन, प्याज, मिर्च, हल्दी, नमक और उसके साथ 2-4 चम्मच खसखस डालें, ग्रेवी टेस्टी बनेगी। नेक्स्ट है, सब्जी को तलने से पहले तेल या घी में सफ़ेद सिरके की कुछ बूंदें डालने से सब्जी स्वादिष्ट बनती है। नेक्स्ट है, यदि ग्रेवी बनाते समय यह खट्टी हो गई है तो एक चम्मच चीनी मिला देने से इसका खट्टापन कम हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऐसा प्याज बिल्कुल भी ना खरीदे जिसमें गांठ हो या दो हिस्सों में बांटा हो, क्योंकि ऐसी प्याज अंदर से ख़राब निकल जाती है। नेक्स्ट है, कीड़ों को भगाने के लिए नींबू और बेकिंग सोडा का घोल बनाकर स्प्रे बॉटल में भरकर कीड़ों के ऊपर छिड़कने से कीड़े भाग जाते हैं। नेक्स्ट है, चाय या दूध का बर्तन जल गया हो तो उसमें दो चम्मच नमक डालकर पानी भर दे, फिर डिशवॉशर साबुन डालकर हल्का गर्म करके स्क्रब से रगड़ कर साफ कर लें। नेक्स्ट है, घर से चींटियों को भगाने के लिए आप जिस जगह चींटियां निकलती हैं वहां नींबू के छिलके रख दें, नींबू की खुशबू से चींटियां भाग जाएगी। नेक्स्ट है, रात में एक गिला एक चम्मच अजवाइन को एक गिलास पानी में भिगो दे, सुबह छान कर इस पानी को शहद के साथ मिलाकर पीने से वजन कम होता है। नेक्स्ट है, प्याज खाने के बाद दूध पीने से शरीर में कई प्रकार की समस्या जैसी खुजली, दाद हो सकती है, इसलिए भूल कर भी प्याज खाने के बाद दूध ना पिए। नेक्स्ट है, फिटकरी को पानी में डुबोकर इसको हल्के हाथों से चेहरे पर मल लें। जब ये सूख जाए तो सादा पानी से धो चेहरे को धो लें, चेहरे की झुर्रियाँ दूर हो जाएगी। नेक्स्ट है, टमाटर खाने से चिड़चिड़ापन और मानसिक कमजोरी दूर होती है और मानसिक को तंदुरुस्त बनाता है, मस्तिष्क को तंदुरुस्त बनाता साथ ही दांतों और हड्डियों के कमजोरी को दूर करता है। नेक्स्ट है, नियमित रूप से पाँच बादाम और पाँच खजूर खाने से शरीर में ताकत आती है, जिससे शरीर में थकान कम महसूस होती है। नेक्स्ट है, अगर आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है तो जब भी नहाएं तो फ़ौरन नहाने के बाद एक गिलास पानी पिए, इससे ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। नेक्स्ट है, खट्टे हुए कटे हुए नींबू पर चीनी लगाकर होठों पर स्क्रब करने से होठों का कालापन कम महसूस होता है। नेक्स्ट है, अगर आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है तो जब भी नहाएं तो फ़ौरन नहाने के बाद एक गिलास पानी पिए, इससे ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। नेक्स्ट है, कटे हुए प्याज नींबू पर चीनी लगाकर होठों पर स्क्रब करने से होठों का कालापन दूर होता है और होठों का रंग गुलाबी होने लगता है। नेक्स्ट है, कभी-कभी मुंह की सफाई करने के बाद भी मुंह में बदबू आती है तो यह भी लीवर खराब होने की संकेत है। धन्यवाद।